हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्त अधित्य और स्वागत है आपका Cyber Warriors AP YouTube चैनल में तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि PyCharm को डाउनलोड और इंस्टॉल कैसे करते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो आपको सबसे पहले अपने कोई ब्राउजर में चले आना है यहां पे आपको लिखना है PyCharm इंस्टॉल और इंटरप्रेस कर देना है आप जैसे ही इंटरप्रेस करोगी यहां पे आपका सबसे पहले वाला लिंक आ जाएगा jetbrains.com का यह ओफिसियल वेबसाइट है इनका यहां पे आपको आना है और यहां मैं सब्जेस्ट करूंगा Community वर्दन यहां पे आपको दो वर्दन मिल जाता है professional और community और भाई professional आपका 30-day का free trial है उसके बाद आपको इसके लिए pay करना पड़ेगा यहां पे Windows के लिए Mac OS के लिए और Linux के लिए भी तो यहार आपको simply यहां पे डाउनलोड पे क्लिक कर देना है और यहार यह आपको यहां पे डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा यहाँ पर आपको save as पर क्लिक करना है वैसे यहाँ ग्रोम में तो direct download हो जाता है एज में save करना पड़ता है यहाँ पर आपको save पर click कर देना है तो आप देख सकते हैं यह हमारा download हो रहा है कि यहरा आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा पाई चाम डाउनलोड हो चुका है चलिए इसे रन करते हैं कि यहाँ यह रण हो चुका है यहां पर हमारा setup रहने हो चुका है Welcome to PyCharm Community Edition setup यहां पर आपको next करना है यहां पर आपना destination folder आप चूज कर सकते हो और आप next करना है create desktop shortcut यह आप यहां पर आपको next करना है और यहां पर install पर आपको click करना है और आप यहां पर आप देख सकते हो यहां पर हमारा installation स्टार्ट हो चुका है तब तक हम यहां यहां पर क्लिक करते हैं और यार यहां पर हम डीटेल्स देखते हैं पिछ थोड़ा टाइम लगने वाला है इंस्टाल होने में तो मैं यहां पर थोड़ा स्किप कर रहा हूं हमारा फायचर्म इंस्टाल हो चुका है कि यहां पर लिखा भी अहां रहरा हा है कंबलेटिंग पायचर्म पायचर्म by बास आप इसे एक लिए सकते हो और उसे मैं पर अमें कार्राओ यह हमारा है कर और किए करेड़ाँ अ क्लिक करोंग नरॉट तो आप देख सकते हो यह हमारा Rouge अ ईसरे में यहां पर ऊतर्aking रहा हूं क्षब से लिएव हैं